हेलो फ्रेंट्स नमस्कार आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल नैनी स्कूल पर हार दिख स्वागत है देखे आज उन सब इस्टुडेंट्स के लिए एक बहुत बड़ा दिन है जो इंडियन एर फोर्स जोइन करना चाहते हैं देखे एफ कैट का एक्जाम जो 28, 29 और 30 अगस्त को हुआ था उसका रिजल्ट इंडियन एर फोर्स ने घूसित कर दिया है आज एफ कैट 2 ओफ 21 उसका रिजल्ट डिखले कर दिया गया है एफ कैट 2,021 तो अगर आपको उसको रिजल्ट को चेक करना है तो आप ओफिशल वेबसाइट एफ कैट.cdac.in पर जा उसमें कट ओफ आई है 157 हाला कि जो पेपर का पैटरन था वो हलका सा मोड़ेट टू डिफिकल्ट लेवल का था इसलिए कट ओफ थोड़ा कम आया है और जो EKT एग्जाम वगरा देते हैं उनका 150 में से 18 कट ओफ है तोटल जो वेकेंसी हैं 334 वेकेंसी हैं जिसमें से 74 वीक और जो नोन टेंक ब्रांच वाले होंगे उनका 52 वीक का ट्रेनिंग्स होगा देखिए अब सबसे इंपोर्टेंट चीज रियल्ट आ गया है आपको चेक कैसे करना है देखिए अगर किसी भी बच्चे को किसी भी एस्पिरेंट्स को समस्या होती है अपना रियल्ट चेक करन जैसे आप ऑफिसल वेब साइट पर जाएंगे तो इंडियन एड़फोर्स का लोगों के साथ आपका पूरा वेब पेज ओपन हो जाएगा जैसे आप उसमें थोड़ा नीचे के लेंगे तो एक बीच में इस ब्लैकिस टाइप में एक न्यूज फ्लैस आ रखा होगा जाएगा वह वेब पेज इस टैप का खुलेगा आपका उसमें आपका इमेल आइडी मांगेगा आपसे पासवर्ड मांगेगा एंड सेम जो कैप्चा होता है यह मांगेगा कि एंटर दा टेक्स्ट बिलो और जैसी सब करके आप लोगिन पर क्लिक करेंगे आपका सामने आ जाएगा इन केस आप पासवर्ड भूल गए है तो नीचे यहाँ पे एक उप्शन दिया गया है फोर्गट पासवर्ड जैसी आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको उप्शन आएगा इमेल आइडी आपका मोबाइल नंबर एंड जो सिक्रेट कोशन आपने सेलेक् कोशन और उसका आप आंसर यहाँ पर टाइप करेंगे फिर वही सेम कैप्चा डालने के बाद में आपको सब्मिट करना होगा जैसी आप यहाँ पर सब्मिट करेंगे तो आपका पासवर्ड आपकी मेल आईडी पर और मोबाइल नंबर पर आ जाएगा जैसी वह पर सेम प्रोसेस आपको अपना मेल आईडी और पासवर्ड और कैप्चा डालके उसको ओपन करना है लोग इन तो यूजिंग रिस्टेशन नंबर जब आप फोर्थ पेज पर जाएंगे तो आपको रिस्टेशन नंबर डालना होगा आपका रिजल्ट आपके सामने आ देखें सबसे इंपोर्डेंट चीज है कि आपका अक्टूबर और नवंबर में इनके एससबी जो इंटर्वी होता है उसके लिए आपको को लेटरस वगरा आ जाएगा तो यह था आपका रिजल्ट अगर किसी को फिर भी समस्या हो रही है तो आप अपना रिश्टर मोबा थेंक यू जय हिंद जय भारत